हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे parenting styles and their effects के बारे में। आ, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो कवर करी हुई है, बट वो थोड़ी छोटी थी तो मैंने और डिटेल में वीडियो कवर करी है, साथ के साथ इसमें इफेक्ट्स जो हैं वो भी डिस्कस करे हैं। So parenting style refers to the overall approach that parents use to raise their children. मतलब Parenting स्टाइल का मतलब क्या होता है? वो अप्रोच या तरीका जिससे पेरेंट्स अपने बच्चों को रेज करते हैं, बड़ा करते हैं। इसमें बिहेवियर आ गया कि किस तरह का पेरेंट्स का बिहेवियर रहता है, किस तरह से वो बच्चों के साथ कम्युनिकेट करते हैं, क्या उनका इंटरेक्शन होता है। And different parenting styles have been identify, अलग अलग तरह के Parenting स्टाइल्स आइडेंटिफाई हुए हैं एंड इनका डिस्टिंक्ट इम्पैक्ट देखा गया है चिल्ड्रन की डेवलपमेंट पे, बिहेवियर पे एंड ओवरऑल वेलबींग पे। ठीक है, now we are going to study about the parenting style और the details of the parenting style and impacts. सबसे पहले है authoritative parenting. Authoritative parenting is characterized by high level of warmth, यानी कि जो पेरेंट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा वार्मथ, वार्मथ मतलब काफ़ी अपने बच्चे को लेके कि उसको प्यार करना और उसके लिए you know एक अच्छी सी फीलिंग रखना कि बेटा कुछ भी होगा कोई बात नहीं, वी आर हेयर, और ऐसे मतलब बहुत स्ट्रिक्ट नहीं होना। ठीक है, काफ़ी अच्छे से वो रिस्पॉन्सिव होते हैं एंड सपोर्ट मिलता है उनको, बट थोड़ा बहुत कंट्रोल एंड स्ट्रक्चर होता है, मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा और ये भी नहीं कि बहुत कम। तो मतलब they have high level of warmth and they are very responsive and reasonable level, जितना ज़रूरी है उतना कंट्रोल होता है पेरेंट्स का बच्चों के ऊपर। Parents using this style set clear expectations and boundary. जो भी पेरेंट्स इस तरीके से Parenting करते हैं वो एकदम क्लियर एक्सपेक्टेशन बता देते हैं, इनडायरेक्टली वो एक बाउंड्री सेट कर देते हैं कि बच्चों को भी पता होगा क्या सही है क्या गलत है, और, और साथ ही साथ इस तरह की Parenting के साथ वो इंडिपेंडेंस एंड ऑटोनॉमी को प्रमोट करते हैं। ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि बच्चों को बिल्कुल ऐसे मना करके रखेंगे, इंडिपेंडेंट छोड़ते हैं, लेकिन साथ के साथ ये भी पता है क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। एंड वो लोग गाइडेंस एंड सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं जब उन्हें ज़रूरत होता है बच्चों के फीलिंग्स को लेके या जो भी उन्हें लगता है, बच्चे को, बच्चे को ध्यान में रख के वो हमेशा गाइडेंस एंड डिसिप्लिन की बातें करते हैं या उसे प्रोवाइड करते हैं। नाउ इसका क्या अफेक्ट या इम्पैक्ट देखने को मिलता है बच्चों पे? जब बच्चे ऐसे पेरेंट्स के you know under बड़े होते हैं तो उनका जो सेल्फ एस्टीम होता है और कॉन्फिडेंस होता है काफ़ी ज़्यादा होता है। Childrens raised by authoritative parents tend to develop a positive sense of self. वो अपने आप को लेके काफ़ी पॉजिटिव फील करते हैं, उन्हें ये लगता है कि हाँ वो वैल्यूड है, उनकी वैल्यू है एंड यस अपनी पेरेंट्स की नज़रों में वो कुछ हैं और अपनी एबिलिटीज़ पे ना उनको, अ, मतलब कॉन्फिडेंस बिल्ड होने लगता है। ठीक है, दूसरी चीज़ है इमोशनल वेलबींग। जो भी Parenting, अ, में बच्चे ऐसे बड़े होते हैं ऑथोरिटेटिव Parenting में, उनका इमोशनल वेलबींग अच्छा होता है। ठीक है, उनका इमोशनल रेगुलेशन काफ़ी अच्छा होता है। कोपिंग स्किल्स, किसी भी चीज़ में सिचुएशन में अपने आप को, अ, बाहर निकालना, कोप करना, अगर फेवरेबल नहीं है तो किस तरह से हैंडल करना है, उनको अच्छे से आता है और ओवरऑल उनकी मेंटल हेल्थ अच्छी रहती है।
सोशल कॉम्पिटेंस यानी कि उन बच्चों के जो सोशल स्किल्स होते हैं काफ़ी बेटर होते हैं एंड Society में वो हेल्दी रिलेशनशिप फॉर्म करते हैं। वो दूसरों के प्रति काफ़ी एम्पैथेटिक होते हैं, यानी उनको उनकी जगह अपने आप को रख के देख पाते हैं, ये देख पाते हैं कि वो क्या करते हैं, सही है कि नहीं है। कोऑपरेटिव होते हैं एंड इनके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होते हैं। एकेडमिक अचीवमेंट इन बच्चों की अगर अथॉरिटेटिव Parenting होती है ना तो उसको लिंक किया गया है कि बच्चों की एकेडमिक परफॉर्मेंस अच्छी होगी। बच्चे ज़्यादा मोटिवेटेड रहते हैं, इनकी स्टडी हैबिट्स अच्छी होती हैं एंड वो एजुकेशनल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करते रहते हैं। साथ ही साथ इंडिपेंडेंस एंड ऑटोनॉमी, क्योंकि यहाँ पे ना पेरेंट्स बच्चों की इंडिपेंडेंस को और ऑटोनॉमी को रिस्पेक्ट करते हैं। ऐसा नहीं कि बस तुम हमारे हिसाब से चलोगे। Yes, they set the clear expectations and boundary कि ये करना है, ये गलत है, लेकिन इंडिपेंडेंट भी छोड़ते हैं बच्चों को। तो बच्चे अपने डिसीजंस खुद लेना सीखते हैं, अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं अपने एक्शंस की। ठीक है, ये हुआ ऑथोरिटेटिव Parenting का result. Then comes authoritarian parenting. Authoritarian parenting में क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है बच्चों पे, बहुत ज़्यादा discipline, बहुत ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशन उन पे लगाए जाते हैं और ज़्यादा उनको अगर वो कहें तो नेगोशिएशन या फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलती है। और पेरेंट्स इस स्टाइल को यूज़ करते हैं ताकि वो ये दिखा सकें कि बच्चे ओबीडियंस हैं, ओबीडियंट हैं एंड वो मतलब यू नो अथॉरिटेटिव ऐसा फील करना, ऑथोरिट सॉरी वो ऐसे अथॉरिटी फील करना चाहते हैं एंड वो चाहते हैं कि बच्चे भी उनकी वैल्यू करें। And strict expecting strict adherence to rules and regulation. Parents चाहते हैं कि बच्चे बहुत ज़्यादा rules and regulation strictly follow करें एंड बच्चे की नीड और ओपिनियन की वैल्यू थोड़ी कम होती है, जो आपने अभी ऊपर देखा था उसमें ज़्यादा होती है। इस वाले में ऑथोरिटेटिव में ज़्यादा होती है, ऑथोरिटेरियन में बच्चे की नीड और ओपिनियन की वैल्यू नहीं इतनी ज़्यादा होती। अब ऐसे में जब बच्चे इस तरह से एक डर के, रेगुलेशन के, बहुत ज़्यादा हाई कंट्रोल वाले इन्वायरमेंट में जब बड़े होते हैं ना, तो उनका सेल्फ इस्टीम रिड्यूस हो जाता है। ठीक है, और क्योंकि उनका इतना ज़्यादा कंट्रोल किया जाता है कि उन्हें मतलब ऐसे पता ही नहीं होता कि हमें हमें हम कर सकते हैं नहीं कर सकते। हमेशा उनको ऐसा लगता है कि नहीं ठीक है शायद कर लेंगे। प्लस अपने आप वो डिसीजन कम लेते हैं, डिसीजन मेकिंग में, प्रॉब्लम सॉल्विंग में उन्हें दिक्कत होती है क्योंकि उनको ये मौका अभी तक नहीं मिला है कि वो अपने डिसीजन खुद ले सकें। एंड यस, ये क्या करते हैं ना, बहुत ही रूल फॉलोअर्स होते हैं एंड Society की एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग हर चीज़ फॉलो करते हैं। ठीक है, चाहे उनकी इंटरनल मोटिवेशन ना हो, लेकिन वो इस मामले में फॉलो करेंगे जो Society में बोला है, Society की एक्सपेक्टेशन, इन सबको। एंड कई बार क्या होता है ना, इतना ज़्यादा कंट्रोल होने की वजह से कई बच्चे बहुत गुस्सा, एग्रेशन, रिबेलियन दिखाते हैं, मतलब कि हम अगेंस्ट ही जाएंगे, हमें तो बहुत कंट्रोल करा गया, अब तो हम बहुत अगेंस्ट जाएंगे। और कुछ डिस्प्ले करते हैं internalizing behaviour such as anxiety. कई बच्चों में एंजाइटी या डिप्रेशन बढ़ने लगता है क्योंकि उनके पेरेंट्स बहुत ही रेस्ट्रिक्टिव नेचर के होते हैं, हर चीज़ में रोक टोक, कभी उनको कोई डिसीजन नहीं लेने देना, हमेशा स्ट्रिक्ट रहना, तो वो भी एक प्रॉब्लम है ऑथोरिटेरियन Parenting. ठीक है, फिर आते हैं परमिसिव Parenting में। परमिसिव Parenting में high level of warmth and responsiveness होती है, बट कंट्रोल एंड स्ट्रक्चर ज़्यादा नहीं होता। मतलब पेरेंट्स बहुत ज़्यादा वार्मथ शो करेंगे, रिस्पॉन्सिवनेस शो करेंगे कि हाँ बेटा ये अच्छी बात है, करो, ये भी करो, वो भी करो, लेकिन कंट्रोल ही नहीं है। तो बच्चों को लगता है कि ठीक है हम तो आज़ाद हैं। तो parents using this style may be indulgent and lenient, avoiding the imposition of rules and discipline. ऐसे पेरेंट्स बच्चों के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन ज़्यादा बनाते नहीं हैं, जो कि ज़रूरी हैं। वो उनको एकदम ऐसे कर देते हैं कि ठीक है जो करना है अपने हिसाब से करो। वो सोचते हैं कि बच्चे की खुशी इंपॉर्टेंट है एंड, uh, वो फ्रेंड की तरह बनने की कोशिश करते हैं, uh, एक अथॉरिटी नहीं कि मतलब तुम्हें हमारी बात माननी है या कुछ। सो, अब ऐसे में क्या होगा ना, जब आप बच्चों को एकदम, uh, low level of control and structure में रखते हो तो lack of self discipline and impulsivity हो जाती है। यानी कि बच्चों को पता ही नहीं है क्या सही है क्या गलत है, तो सब चीज़ें अपने अकॉर्डिंग करते हैं एंड, uh, सेल्फ कंट्रोल नहीं होता, जो मन है वो करेंगे एंड क्लियर बाउंड्रीज नहीं पता होती। एंड, uh, उन्हें फिर पता है क्या होता है ना, कभी स्कूल्स में कम्युनिटीज़ में वो बहुत जिद करते हैं। मतलब उन्हें ये लगता है कि घर में अगर ऐसा हो रहा है कि हमारी मर्जी चल रही है तो हर जगह यही चलेगी। So they do not know how to follow rules in various settings, uh, schools में या कम्युनिटी में। अकेडमिक अचीवमेंट भी कई बार लो हो जाती है क्योंकि पेरेंट्स तो डांटेंगे नहीं, पेरेंट्स ने तो करा क्या कोई बात नहीं, है ना। So these children may have lower academic performance and struggle with motivation and focus. Self esteem बहुत ज़्यादा होती है, उन्हें लगता है सब कर लेंगे, बट एक्चुअली में they are not that prepared for the challenges, क्योंकि School में, घर में उन्हें इतना पैम्पर रखा गया है, हर चीज़ में उनको आज़ादी दे दी गई है कि दे डू नॉट नो कि किस तरह से डील करना है चीज़ों के साथ, ठीक है। हाई सेल्फ एस्टीम तो होगी क्योंकि उनको पॉजिटिव एंड सपोर्टिव इन्वायरमेंट मिला है, लेकिन वो स्किल्स नहीं होंगे क्योंकि वो डिसिप्लिन नहीं मिला जो उनको चाहिए, right. So that is your permissive Parenting. And then fourth is neglectful uninvolved Parenting. ये होता है low level of both warmth and control, मतलब ना बच्चों के लिए वो बहुत प्यार, ना बहुत ज़्यादा कंट्रोल उनके ऊपर। वो बच्चे जो पेरेंट्स होते हैं ना वो इमोशनली डिस्टेंट होते हैं, मतलब वो इतना ध्यान ही नहीं देते बच्चों पे एंड बच्चों की लाइफ में अनइन्वॉल्व होते हैं, बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व ही नहीं होते हैं, बहुत ही मिनिमल गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, सुपरविजन प्रोवाइड करते हैं और अपने बच्चे की नीड को इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। इम्पैक्ट क्या होगा इसका? इमोशनल एंड बिहेवियरल प्रॉब्लम्स, बच्चे के साथ ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाएँगी क्योंकि जब पेरेंट्स से वो प्यार नहीं मिलेगा, वो अंडरस्टैंडिंग नहीं मिलेगी, तो they can start having depression, anxiety, गुस्सा बहुत आने लगेगा या फिर उनका बिहेवियर एंटी सोशल हो सकता है, ठीक है। अ, बच्चों को ना क्योंकि बचपन से अटैचमेंट नहीं मिलती तो उनको एक सिक्योर अटैचमेंट बनाने में प्रॉब्लम होगी, रिलेशनशिप्स में ट्रस्ट करने में प्रॉब्लम होगी क्योंकि उनको इमोशनल सपोर्ट एंड नर्चरिंग नहीं मिली है। अच्छा, पेरेंट्स जब इन्वॉल्व नहीं होते तो बच्चों को ना School में बहुत डिफिकल्टी होती है क्योंकि कोई ध्यान ही नहीं दे रहा है, तो lower academic achievement and, uh, cognitive development उनकी डिले होती है।
एंड उनके अंदर ना, क्योंकि उन्हें पता है कि पेरेंट्स तो मतलब ही नहीं रखते, तो they lack the parental guidance and इसकी वजह से वो कई रिस्की बिहेवियर में जा सकते हैं, जैसे कि किसी भी ड्रग अब्यूज़ में, डेलिक्वेंसी में या फिर अर्ली सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में, क्योंकि उन्हें पता है कि पेरेंट्स उन पर इतना ध्यान नहीं दे रहे हैं। सो, अब एक चीज़ याद रखनी है कि ये जो Parenting स्टाइल्स है ना, जब अलग-अलग पेरेंट्स में देखे जाते हैं, कोई एक नहीं होता है, बहुत सारे मिक्स भी होते हैं। मतलब जैसे किसी पेरेंट्स की आप एग्जाम्पल उठाएँगे तो ये नहीं है कि सारे ही पेरेंट्स एकदम ऐसे होंगे, कई बार मिक्स भी होते हैं इसके अंदर, है ना। सो, हमेशा ये याद रखना कि, अ, पेरेंट्स एग्जिबिट करते हैं डिफरेंट स्टाइल का कॉम्बिनेशन, अ, बेस्ड होता है अलग-अलग फैक्टर्स पे। So that was it, that was the types of Parenting and their impacts. ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।